तो देखिए हम लोग कर रहे थे हमारा राजिस्थान जो आपकी NCRT की बुक इस वक्त स्कूल में चल रही है तो उसके साथ वे ही एक और बुक चल रही है राजिस्थान जीके की हमारा राजिस्थान तो उसी को हम कर रहे हैं 6th class हमने complete की 7th हमने complete की और आज हम 8th class को भी अच्छे तरीके से complete कर लेंगे आज हम last chapter के थोड़े से ही question जो बाकी हैं उनको भी आज हम पूरा कर लेंगे और उसके बाद कल से हम 9th class स्टार्ट करेंगे तो जिन बच्चों ने चैनल को subscribe नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें पैल बटन को प्रेस कर लें जिसे की कोई भी वीडियो नया आता है तो उसकी सुचना आपको टाइम पर मिलती रहे ठीके और मैंने आप लोगों को बताया है कि सबसे ज़्यादा जरूरी जो बच्चे RBSC की बुक पहले कर चुके हैं तो question answer series जो मैंने आप लोगों को करवाई थी आप लोगों के पास होगी आप लोग उसको पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए और हमारा राजिस्थान जो मैंने यहां कराई है प्लेलिस्ट में डाली जा चुकी है हर चैप्टर आपको मिलेगा सबसे पहले हम बुक को पढ़ते हैं पिल्कुल एक एक चैप्टर करके और उसके बाद हम उनके question answer करते हैं question answer भी ऐसे होते हैं कि जो बच्चे chapter नहीं पढ़ पाते हैं तो वो question answer के माध्यम से chapter complete कर सकते हैं क्योंकि मेरे द्वारा एक भी single line जो है question format के रूप में नहीं छोड़ी जाती है सारे के सारे मैं include कर लेती हूँ एक paragraph में आपके जितने भी question बन सकते हैं तो वो मैं सब ही यहाँ लेती हूँ क्योंकि कोई भी question जो है आपके exam में आ सकता है चाहे आप first grade की त्यारी करो, second grade की करो, read की करो आपको ये books तो पढ़ने ही पढ़ेगी 6th class, 7th class, छोटी class समझकर आप इनको ignore नहीं करेंगे base यदि आपका कमजोर रह जाएगा तो आगे जो भी बड़ी classes हों ही उनको पढ़ने में आपको परेशानी आएगी तो चलिए, आज हम इस chapter को complete कर लेंगे, 55 question हमने last video में complete कर लिये थे तो next देखिए, question 56 है, चित्र सैली से क्या तातपर्य है? तो यहाँ पर चित्र सैली से तातपर्य है, चित्र बनाने की एक विसेज technique, ठीक है? एक विसेज तरीका होता है, चित्र बनाने का, उसे ही चित्र सैली कहा जाता है बनी ठणी चित्र सैली किस प्रसिद्ध चित्र सैली से संबंदित है? और यह जो question है, बहुत ज़्यादा important है, क्योंकि ऐसा कोई exam मैंने नहीं देखा है कि एक साल में जो भी exam लिये जाते हैं, teaching के, तो उसमें ये question ना पुछा गया हो उराजिस्तान में तो बहुत important question है, 8th class का last chapter वहाँ पर आपको ये question देखने को मिलता है तो बनी ठणी चित्र सैली, जो की किसंगर चित्र सैली से संबंदित है, ठीक है? और detail में मैंने आपको chapter जब पढ़ाया था, तो वहाँ आपको अच्छे से समझाया था, ठीक है? chapter आप देखिएगा, यदि आपको यह question जो है, वह समझ में ना आए question बहुत important है, आपके पिछले exam में आप लोग उठा कर देखिएगा question paper question जो है, वो इनहीं book से आये हुए है, उदैपुर शाली की क्या विसेशताइं हैं? तो कदम का ब्रक्ष, केले, हाथी, चकोर पक्षी और चित्रों में लाल रंग का प्रियोग, तो उदैपुर शाली की ये प्रमुक विसेशताइं हैं, इन चित्रों में आपको ब्रक्ष जो है वो कदम का ब्रक्ष मिलेगा, केले मिलेंगे, हाथी के चित्र मिलेंगे, चकोर पक्षी मिलेगा ठीक है और विसेश कर लाल रंग का प्रियोग इसमें मिलेगा तो यहाँ लाल रंग का मतलब यह नहीं है कि पूरे चितर में केवल लाल रंग मिलेगा यहाँ पर विसेश तोर पर लाल रंग का प्रियोग किया जाता है किसंगर शैली की क्या विसेशताएं है तो नारी सौंदर्य इसमें आपको दिखेगा सफेद और गुलाबी रंग का प्रियोग और केले के ब्रक्ष ठीक है कोटा भूंदी शैली की क्या विसेशताएं है तो लंबे खजूर के ब्रक्ष नीले रंग का प्रियोग और सुनहरे रंग का प्रियोग इसमें किया जाता है तो जैसे ही हम लोग ये देखते हैं कि इस चित्र में खजूर के ब्रक्ष, नीले रंग का प्रियोग और सुनहरे रंग का प्रियोग हुआ है तो उनको देखकर पता लगाया जा सकता है कि ये किस शैली से सम्मंदित है बीका नेर और जोदपूर शैली की क्या विसेस्ता है है तो देखिए इसमें अधिकतर पीले रंग का प्रियोग किया जाता है इसके अलाबा भी और रंग प्रियोग होते हैं लेकिन जादा पीले रंग का प्रियोग होता है और आम के ब्रक्ष बीकानिर और जोदपुर शैली की विसेशता है फिर देखिये जैपुर और अलवर शैली की क्या विसेशता हैं तो इसमें हमें मोर और घोडा, हरे रंग का प्रियोग, पीपल वबट ब्रक्ष और इस्ति पुर्सों की आकरतिया भी इसमें मिलेंगी हमें मन ही नहीं लगता है यह चैप्टर ही इस टाइप का होता है चित्रशैलियों से संबंदित कोई भी पढ़ना पसंद नहीं करता है लेकिन जब हम चैप्टर को बहुत अच्छे तरीके से रीड कर लेते हैं फिर हमें इन कुशन अंसर में भी मजा आता है ठीक है तो इस तर बीका नेर की शैली पर किसका प्रभाव जलकता है आमेर चोधपूर बीका नेर की शैली पर किसका प्रभाव जलकता है तो इस पर मुगल शैली का प्रभाव जलकता है और कारण मैंने आपको बता दिया था राजामान सिंग सवाई जै सिंग इनके समय में जो है मुगलों के साथ इन लोगों के संबंद रहे ठीक है तो हिंदू शैली जो है वो वहाँ पर गई मुगल शैली जो यहाँ पर आई तो इस तरीके से हिंदू और मुगल शैली का प्रभाव जो है यहाँ पर दिखाई देता है तो इस तरीके से चैप्टर होता है आपका 10 जो चैप्टर है आपका इसमें 63 कुश्चन जो है वह निकल कर आए है बहुत ही इंपोर्टेंट कुश्चन है एक भी कुश्चन आप इग्नॉर नहीं करेंगे ठीके तो चलिए मिलते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर के साथ जो की नाइन्थ क्लास का होगा थेंक यू